तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस वीडियो में। और इस 10th का काव्य खंड है, यानी हिंदी का काव्य खंड है। जो बाबू लोग संस्कृत लिए हैं उन लोगों के लिए यह वीडियो है, बहुत ही शानदार है। ये 4 चैप्टर है सुमित्रानंद पंत। इस लेसन से बाबू आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, एकदम कन्फर्म है, क्योंकि इसका दे देगा कविता का एक पैराग्राफ, अब बोलेगा इसका अर्थ लिख कर दिखाए, और जो हर साल पूछता है। तो आपको तो तैयारी ज़बरदस्त करना है, क्योंकि नंबर भी ज़बरदस्त लाना है, तो नंबर लाना है तो मेहनत तो करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ देखिए, ये भारत माता के बारे में डिस्कस किए हैं कौन, सुमित्रानंद पंत, कि भारत माता कैसे इस कहानी में रो रही हैं, बिलख रही हैं कि आखिरकार हमारे भारत के बेटों को क्या हो गया, आखिर उनके साथ क्यों ऐसा व्यवहार अंग्रेज कर रहा है, ठीक है। यहाँ भूखमरी आ गई, उनके बूढ़े बच्चे जो भी हैं वहाँ पे भूखमरी की वजह से मर रहे हैं। इस वजह से ये पूरा लेसन में रो रही हैं, अपने दुख को अंदर ही अंदर छिपा रही हैं, ठीक है। उससे पहले कि जो ये भारत माता लिखे हैं उन लेखक के बारे में हम लोग जान लें, ठीक है। इनका जन्म 1900, राइट 1900 में हुआ था, तो सुमित्रानंद पंत का जन्म, ये याद रखिएगा। अब देखिए इनका जन्म हो गया, और ये कहाँ जन्म हुआ तो रमणीय स्थल कौसानी, ये कौसानी उत्तरांचल में है। उत्तरांचल पता है बाबू, देखिए उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश जब एक ही में था ना तो उसको उत्तरांचल बोला जाता है, उस समय की बात है। अल्मोड़ा जिले में आपसे पूछा जाएगा सुमित्रानंद पंत का जन्म किस जिला में हुआ था, तो अल्मोड़ा जिला में। किस राज्य में, तो उस समय उत्तरांचल था, ठीक है। उनकी माता का नाम सरस्वती देवी थी। जब माता का नाम सरस्वती देवी, जैसे ही उनकी माता सुमित्रानंद पंत को जन्म दी उसके 6 घंटा के बाद इनकी माँ की मृत्यु हो, यानी सरस्वती देवी की मृत्यु हो गई। पिता का नाम गंगा दत्त था, सुमित्रानंद पंत के पिता का नाम गंगा दत्त था। यहाँ देखो ये अकाउंटेंट थे, स्टेट में क्या थे, ये अकाउंटेंट थे। अब बताओ ये स्टार्टिंग में प्राइमरी की शिक्षा ये बाबू गांव में लिए हैं, गांव में ही पढ़ाई की है, लेकिन हाई स्कूल बनारस में पढ़े हैं, ठीक है। और बनारस में पढ़ लेने के बाद ये पूरा जीवन इलाहाबाद में बीता है, और वहीं से बहुत सारी कहानी लिखे। एक भव्य कहानी जो हमारे भारत माता पर अंग्रेज अत्याचार कर रहा है। अंत में हम लोगों ने क्या किया, सभी भाइयों हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सभी लोगों ने मिल करके और अंग्रेजों का सामना किया है, अंग्रेजों को यहाँ से पीट करके भगाए, क्योंकि उन्होंने हमारी भारत माता का अपमान किया था। यानी कि अगर हमारी भारत माता का अपमान करोगे तो ये हम सह नहीं पाएंगे, सीने पर पैर रख के कलेजा निकाल लेंगे। ये दिमाग में रखिएगा, भारत माता के लिए किसी प्रकार का माफी नहीं, यानी कि हमारी अगर जन्मभूमि से खेलेगा तो हम उनके जिंदगी के साथ खेल जाएंगे। ये हमारे दिमाग में होना चाहिए, पूरे भारतवासियों के दिमाग में होना चाहिए। यहाँ देखिए अब ये कुछ और बाबू, सुमित्रानंद पंत 29 दिसंबर 1977, यानी कि 77 साल के बाद ये इनकी मृत्यु हुई। 1900 में जन्म हुआ, 77 साल के बाद इनकी मृत्यु हो गई है। यहाँ पंत जी प्रकृति से छायावादी थे, ये याद रखिएगा। पंत जी किस विचारधारा के थे, छायावादी विचारधारा, ये दिमाग में रखिएगा। और एक तरह से विचार इनका क्या था, मानवतावादी भी था, और प्राकृतिक से अगर वो जब कहानी लिखते थे और कविता जो भी, तो ये छायावादी तरीका से लिखते थे।
शुरू में ही प्रकृति संदर्भ से अभिमुख थे, ठीक है, शुरू में ही वो प्रकृति से काफी अभिमुख थे, लेकिन बाद में वो मानव से संदर्भ हो गए। अब देखिएगा, शुरू में किससे थे? छायावादी थे, बाद में वो क्या बन गए? मानवतावादी, यानी सबसे ज्यादा इंसान के बारे में उन्होंने लिखा, ठीक है, मानव के बारे में, मानवतावादी कैसे होता है, मानवता इंसान के अंदर कैसे आती है। अब देखिए अतिवादिता, यानी अतिवादिता और संकीर्णता से वो क्या क्या थे? विरोधी थे। और उनका अंतिम काव्य लोकनायक, भाई पूछा है कई बार, याद रखिएगा, अंतिम काव्य सुमित्रानंद पंत का अंतिम काव्य कौन था? ठीक है, लोकनायक। इनमें से कौन सुमित्रानंद पंत का अंतिम काव्य है? ऑप्शन देगा इसमें तो लोकानायन होगा, यानी लोकानायन जो है, ठीक है, ये क्या होगा? इनका अंतिम पद होगा। इनकी कुछ कृतियां हैं जिसमें बता रहे हैं कौन कौन पूछता है। ये वाला कई बार ग्राम्य कई बार पूछा है, उसके बाद से ये वाला पूछा है, ठीक है, चिदम्बरा पूछा है, ये याद रखिएगा, वीणा पूछा है, ग्रंथि पूछा है, कुछ इंपॉर्टेंट है जो बार बार पूछता है। तो कृतियां में है, देखिए उच्छ्वास, पल्लव, वीणा, ग्रंथि, गुंजन, युगांत और युगवाणी, ग्राम्य, याद रखिए ग्राम्य कई बार पूछा है। ये जो भारत माता ग्रामवासिनी वगैरह है ना, भारत माता वाला, ये ग्राम्य से लिया गया है। एक ग्राम्य मान लीजिए कि एक किताब मान लें तो उसमें का छोटा सा हिस्सा भारत माता है, ठीक है, क्योंकि भारत माता गाँव में बसती है, ग्राम्य में बसती है, गाँव में वास करती है। स्वर्णधूल स्वर किरण, यानी ये भी याद रखिएगा। युगपथ चिदम्बरा, चिदम्बरा इंपॉर्टेंट है यार, सॉरी चिदम्बरा लिखा है क्योंकि चिदम्बरा पर इनको पुरस्कार मिला था, ठीक है। जैसे कि भारतीय ज्ञानपीठ कब मिला तो चिदम्बरा पर उनको मिला था, ठीक है, चिदम्बरा पर उनको मिला था। अब कविता, ये देखिए कविता ग्राम्य से संकलित है, किससे संकलित है? ये कविता ग्राम्य से लिया गया है। अब देखिए इस पाठ में देखिए, अगर पूरा का पूरा लेसन का निचोड़ जानना चाहते हैं तो बस जान लीजिए कि यहाँ पे भारत माता कैसे रो रही है। आखिरकार भारत जो बहुत विशाल था, पूरे विश्व पर राज किया, पूरे अखंड भारत, सॉरी अखंड भारत उस समय था, यानी कि कभी हार नहीं मानने वाला भारत आखिरकार किस दलदल में फंस चुका है। देखिए धन का वैभव, शिक्षा, संस्कृति, जीवन शैली, यहाँ देखिए पिछड़ा हुआ होगा, पिछड़ा हुआ धुंधला मटमैला दिखाई देता है, यानी कि पिछला हुआ धुंधला मटमैला, यानी यहाँ मटीमैला की तरह काला काला पूरा भारत में क्यों दिखाई दे रहा है? आखिर यह वही भारत है जो अतीत में कभी क्या था, सभ्य, संस्कृति, ज्ञानी और वैभवशाली था। सभी लोग सोच रहे हैं, भारत माता सोच रही है, लेखक कह रहा है, लेखक क्या कह रहा है कि क्या वह वही भारत है जो क्या था किसी समय, कभी किसी जमाने में ये क्या था, सभ्य सुसंस्कृत, यानी कि किसी जमाने में इसकी संस्कृति पूरे विश्व की संस्कृति से महान थी, ठीक है। यहाँ के राजा इतने ताकतवर थे कि सामना करना मुश्किल हो जाता है। यहीं का राजा अशोक है, सम्राट अशोक, जिन्होंने पूरे अखंड भारत का निर्माण किया था, ठीक है। क्या वही भारत है? और आज यह देखिए तो यहाँ धुंधला सा दिखाई, मटीमैला सा दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, एकदम पिछड़ा हुआ जीवन शैली, संस्कृति सब पिछड़ चुकी है। तो इसी के बारे में इस लेसन में पढ़ना है। तो बिना देर किए हम लोग लेसन की तरफ चलते हैं। sumitranand pant द्वारा रचित यह काव्य भारत माता, यानी कि भारत माता का सेंस है अपने पूरे भारत की जो जमीन है। अच्छा आप बताइए, जो हमें जन्म देती है, जो हमें हर बार एक नया सीख देती है, हम उसको माता कह रहे हैं, ठीक है। यानी हर मोड़ पे हमको बचाती है उसे माता कहते हैं। तो हमारी माता है वो तो माता है, एक है धरती माता और एक पूरे भारत की माता, यानी पूरे भारत की यूनिटी, एकता को बनाए रखती है और वो एक एकता के बनाए हुए मात्र एक सूत्र है जिसको बोलते हैं हम लोग भारत माता। यानी कि ये उस समय की कहानी, आपको हम आपको कहानी कह रहे हैं, ये काव्य है, ठीक है, कहानी बता रहे हैं जब अंग्रेजों के हम लोग गुलाम थे, यानी कि अंग्रेजों के गुलामी की जंजीरों में हम लोग जकड़े हुए थे, उस समय की बात है। अपने ही घर में गुलाम की तरह रहना पड़ता था, अपने ही घर में उन लोगों के आदेशों का पालन करना पड़ता था, कितनी घुटन होती थी उस समय। तब जाकर के लोगों के अंदर गुस्सा आया और गुस्सा आकर के वो जाकर के अंग्रेजों को क्या किए, यहाँ से भगाने का काम किए। तो उस समय जब यहाँ अंग्रेज थे तो हम लोग कैसे घुट रहे थे, कैसे गरीब मर रहे थे, भूख से मर रहे थे, नग्न यानी नंगे होकर ठंडा से मर रहे थे, बहुत सारी तरह की परेशानियाँ उस समय यहाँ भारत में थी, ठीक है। तो इसी के बारे में हम लोग जानेंगे, यहाँ समझिएगा। भारत माता यानी कि भारत माता ग्रामवासिनी। बाबू जो भारत माता है ना, गांव में निवास करती है, यानी गांव के लोगों के हृदय में निवास करती है, उस हरियाली में निवास करती है जो गांव में होता है, ठीक है। अगर सच्चे भारत का दर्शन करना है तो आप किसी भी टाउन शहर वगैरह में मत जाइए, वहाँ पे तो लोग बस एक दूसरे से मतलब काम के लिए रखते हैं, लेकिन अपना एक प्यारा सा जो गाँव होता है ना, वहाँ एक दूसरे से लगाव रखते हैं, प्रेम रखते हैं, ठीक है, एक दूसरे का सहयोग करते हैं। लेकिन आप शहरों में चले जाइए, वहाँ क्या होता है, एक दूसरे से कोई सहयोग नहीं करता है एक दूसरे का, ठीक है। तो वही बात है कि भारत माता मेन अगर ओरिजिनल रूप से देखें तो वो गांव में वास करती है, खेतों में फैला है देखो श्यामल, यहाँ समझिएगा यही अर्थ, जब अंग्रेज आ गए हैं तो खेतों में क्या हरियाली के जगह श्यामल अंधकार सांवला सा अब पड़ गया है, ठीक है। पहले जैसी अब हरियाली नहीं रही, अब वहाँ पे जूट का कपास का खेती करा रहे तो अब क्या हो गया है, क्या श्यामल पड़ गया है, सांवला जैसा पड़ गया है, ठीक है। धूल धरा मैला सा आंचल, और भारत माता का आंचल यानी कि पूरी धरती अब धूल जम गया है यहाँ पे, ठीक है, यानी अंग्रेजों के अधियारा में ये भारत डूबते जा रहा था, ठीक है। गंगा यमुना में आंसू जल, अब देखिए गंगा यमुना के समान भारत माता के आंसू हो गए हैं। ये सब दुखों को वो देख नहीं पा रही थी कि वो हमारे सपूत जो कि हर भारत के हरियाली का एक कारक बन जाते थे, हरियाली को यहाँ उपजाते थे, वो लोग क्या हो गए हैं, वो लोग आंसू बहा रहे हैं और भारत माता भी रो रही हैं। कहा जाता है, मतलब इस कहानी यानी काव्य के अनुसार कहा गया है कि वो इतना रो रही है कि उनके आंखों से गंगा और यमुना की धाराएं बह रही है, ठीक है, बहुत रो रही है। और ये सब देखते हुए भी वो कुछ नहीं करती है, मिट्टी की प्रतिमा यानी मूरत बनकर आती है और उदास रहती है, ठीक है, कि आखिरकार इस भारत के साथ क्या हो गया, हमारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है, ये चीज़ भारत माता देख रही है, ये हमारी धरती देख रही है। बाबू यहाँ समझिएगा, अब देखिए, दैन्य जड़ित अपलक अपलक नत चितवन। अपलक, पलक मतलब होता है आंख, समझिएगा, पलक मतलब आंख, अपलक माने पलक नहीं झपकाना, ठीक है। और दैन्य का मतलब होता है गरीबी। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि गरीबी से अपनी दृष्टि को झुकाई हुई है, ठीक है, यानी अपनी नत नत मत देखिए, नत का मतलब होता है झुकाना। कैसे समझिएगा, कहा जाता है कि हम आपके सामने नत मस्तक हो जाते हैं, यानी सर झुका लेते हैं, ठीक है। तो सर तो हो गया, सर झुका लेते हैं, मस्तक हो गया, और नत का मतलब होता है झुकाना, ठीक है। यानी कि गरीबी, यहाँ पे गरीबी से अपनी दृष्टि को झुकाई हुई है, यानी कि भारत में उस समय इतना गरीबी आ गया, अंग्रेजों ने इतना शोषण किया कि बहुत गरीबी आने के कारण भारत माता सब कुछ जानते हुए भी सर को झुका लेती है, वो कुछ नहीं कर सकती हैं, ठीक है। अधरों पे चिर निख रोदन। अब देखिए ना, रोने से क्या होगा, लेकिन ये रो रही हैं और इससे अपने होठों पर, अधर का मतलब होता है होठ, देखिएगा ऐसा मुंह बना रही है भारत माता, ऐसे यानी कि यहाँ के लोग ऐसे मुंह बना रहे हैं अपने दुखों से, तकलीफों से, ठीक है, कि जैसे होंठ कपाया जाता है ना, जैसे बच्चा रोने से पहले अपने होंठ को ऐसे एक डिजाइन देता है, लगे कि हाँ अब रो देगा, ऐसा होता है ना बाबू। तो उसी तरह से यह अपने होठों को ऐसे कपाती है, कांपता है, जैसे कि अब रो देंगे इस सब दुखों को देख करके कि आखिरकार इन्हीं लोगों का घर और द्वार और दूसरा कोई आकर के यहाँ कैसे उन लोगों पर अधिकार जमाया है और किस तरह से यहाँ बच्चे बूढ़े का क्या कर रहा है, शोषण कर रहा है। युग युग के तम से विसरण, यहाँ पे विसरण मन, यानी युग युग से, ये थोड़े दिन की बात नहीं है, दो चार दिन आकर के अधिकार नहीं किया था, युगों युगों से, वो बहुत दिनों से आकर के यहाँ पे क्या किया है, अधिकार जमाया। यानी देखिए युग युग से बाहरी लोगों से ये ग्रसित हो चुका है भारत। वह अपने घर में प्रवासिनी, यानी कि इतना हम लोग परेशान हो चुके हैं कि अपने ही घर में हमको लग रहा है कि हम कहीं दूसरे से हम आके किराए के घर में रह रहे हैं। इस तरह से भारत माता को महसूस हो रहा है, यानी भारत के लोगों को महसूस हो रहा है। ये आप समझ रहे होंगे, आप देखे होंगे, आप कुछ देर के लिए सोचिए। देखिए प्रवासी का मतलब क्या होता है, अगर आप कहीं दूसरे जगह से आकर के रूम रेंट पर ले रहे हैं तो आप दूसरे देश के प्रवासी हैं। तो ऐसा लग रहा था कि अपने ही घर में हम लोग प्रवासी हो गए हैं, इतना अंग्रेज आकर के यहाँ कब्जा करे, लग रहा था कि हम ही दूसरे देश से आए हैं, मतलब दूसरे देश में। अब देखिए 30 कोटि संतान नगनतन, 30 कोटि यानी कि 30 करोड़ संतान, भारत माता के 30 करोड़ संतान क्या है, नगनतन, यानी कि नंगा ही घूम रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ बाबू, यानी कि उनके पास कपड़ा नहीं है, अपने ही देश में कपड़ा की किल्लत हो गई है, कपड़ा नहीं मिल रहा है। ये सब किसकी then है, अंग्रेजों की देन है, ठीक है। यहाँ देखिए यहाँ पे अर्धक्षुधित शोषित निस्त्रजन, यानी यहाँ का है कि अर्ध क्षुधित, अर्ध का मतलब आधा, क्षुधित का मतलब भूखा, ठीक है, आधा खाली पेट उसको बोला जाता है, यानी आधा पेट खाना खा रहे हैं, ठीक है, अंग्रेजों द्वारा शोषण किया जा रहा है। आप छोटे छोटे बच्चे जब बाबू उस समय जब अंग्रेज आए थे तो क्या सबसे ज़्यादा काम करवाते थे और टैक्स भी लेते थे उन लोगों से और पैसा भी नहीं देते। उस समय उनके बच्चे क्या करते थे, आधा पेट खा के ही खाना सो जाते, उस समय माँ और बाप पर क्या गुजरता होगा। अंग्रेज उनका शोषण करते थे, वो बेचारे सब निहत्थे थे। क्या थे बाबू? निहत्थे थे, किसी प्रकार का शस्त्र इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि उन लोगों के पास मजबूरी थी। आप बताइए अगर इन बच्चों के पिता शस्त्र का उपयोग करते तो उनके परिवार का क्या होता, ये सब दिमाग में आता था। यही सब चीज़ देख करके भारत माता बहुत ही दुखी थी। और एक और वजह था यहाँ पे, मूढ़ का मतलब मूर्ख होता है, मूर्ख, असभ्य, अशिक्षित, निर्धन, नतमस्तक। और जितने भी मूर्ख व्यक्ति थे, यानी कि आप समझिएगा, अब अपने परिवार के वजह से तो सब लोग मूर्ख बन जाते थे। और उस समय इंडिया में बाबू अशिक्षित लोग ज़्यादा थे, यानी कम पढ़े लिखे थे और अंधविश्वास ज़्यादा था। ठीक है, अंधविश्वास का मतलब क्या होता है, जैसे भूत प्रेत वाला लोग जब बता देते थे तो इन लोग के अंदर डर बन जाता था। तो यहाँ देखिए, अंधविश्वास से ग्रस्त, अज्ञानी थे, असभ्य, अशिक्षित एवं गरीब हैं। ठीक है, और अंग्रेजों के सामने नतमस्तक है। अंग्रेजों के सामने ये सब क्या है, अपने सर को झुका के रखते हैं, जबकि वो दूसरे देश से आ रहे हैं तो उन लोगों को झुकाना चाहिए। और पेड़ों के नीचे वास करते हैं और उनके पास घर भी नहीं है क्योंकि अंग्रेज छीन करके वहां फैक्ट्री बना लिया था। ठीक है, तो इस हिसाब से वो तरु, यहाँ देखिए तरु तल निवासिनी, तरु मतलब होता है वृक्ष, वृक्ष क्या तल मतलब नीचे वाला, यानी वृक्ष के नीचे वो क्या कर रहे हैं, निवास कर रहे हैं। उनके पास क्या नहीं है, घर भी नहीं है। अब यहाँ देखिए, स्वर्ण सस्य पर पद तल लुठित, स्वर्ण का मतलब सोना, यहाँ देखिए सोना, और यहाँ पे सस्य का मतलब होता है फसल, यानी कि भारत में सोने के समान फसल हो रहा था। आप गाना सुने होंगे, जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, यह भारत देश है मेरा। यानी यहाँ पे सोने की चिड़िया यहाँ बसेरा करते हैं, यानी कि यहाँ इतना खूबसूरत हरियाली होता है, इतना धान वगैरह होता है कि लगता है कि पूरा सोना ही है। बाबू हम लोग के यहाँ बहुत ज़्यादा पैदावार और उपज होता था, लेकिन अंग्रेजों आ करके यहाँ पे नील की खेती, जूट की खेती, कपास की खेती ये लगे करवाने और यहाँ सोने की चिड़िया उजड़ गया। ठीक है, यानी यहाँ देखिएगा स्वर्ण सस्य यानी कि स्वर्ण के समान क्या होता था, फसल होता था, जो दूसरों के पैरों तले क्या होना लौटते रहता था। अब समझिएगा, जब अंग्रेज यहाँ बाबू आए थे तो यहाँ पे क्या हुआ था, स्वर्ण के समान जितने भी फसल थे वो अंग्रेज आए और ऐसे ही कुचल देते थे। मतलब यही लिखे यहाँ पे लूटित, यानी अपने पैरों से, पद मतलब पैर, तल माने नीचे, नीचे पैरों से ऐसे ही सभी फसलों को बर्बाद कर दिए। धरती सा सहिष्णु मन कुंठित, यानी कि किसान का मन धरती के समान सहनशील है। उतना फसल मतलब क्या होना है, उतना फसल बर्बाद होने के बाद भी धरती की तरह क्या कर रही है वो, सहिष्णु यानी कि सहन कर रहा है। सब किसान लोग कर भी क्या सकता है, सहन कर रहा है, मन कुंठित, और अपने मन को क्या कर लिया है, यानी कि यहाँ रुका हुआ उदास कर लिया है अपने मन को। यहाँ देखिए, क्रंदन कंपित अधर मौन स्मित, जैसे कि करुणा से यानी दयापूर्वक अपने आप को अंदर ही समझा करके और मौन हो जाते हैं, क्योंकि अंग्रेजों से ज़्यादा वो बोल नहीं सकते क्योंकि उनके परिवार और उनको सजा देते थे। ठीक है, बहुत ही कड़ी सजा देते थे। यहाँ देखिए, राहु ग्रसित शरदेंदु हासिनी, जिस तरह राहु के ग्रसित होने से चंद्रमा छिप जाता है, ठीक है, यानी कि राहु जब आता है, यहाँ समझिएगा, ठीक है, राहु के ग्रसित पर चंद्रमा क्या धूमिल लगता है, और वैसे ही हम लोग अंग्रेजों के प्रभाव से हम लोग अपने ही देश में धूमिल हो गए हैं, यानी कि अपने ही देश में डर डर के जी रहे थे, ठीक है, यानी विदेशी के प्रभाव से भारतवासी क्या थे, ग्रसित थे। जैसे कि राहु किससे ग्रसित, सॉरी चंद्रमा किससे ग्रसित है, राहु से। आपसे ऑब्जेक्टिव किया जाएगा कि भारत माता जो है इस पाठ में चंद्रमा किससे ग्रसित है, तो राहु से ग्रसित है। वैसे ही हम लोग विदेशियों से ग्रसित है अपने ही देश में। तो ये आपको समझ में आएगा। इसके बाद हम लोग अगला लेयर देखते हैं। यहाँ पे है चिंतित भ्रिकुटी क्षिति तिमिरांकित। ध्यान से, चिंतित भ्रिकुटी माना होता है ये भौरा। देखना अगर कोई चिंता में होता है तो ऐसे सोचता है, तो उसका भौरा क्या होता है, नीचे थोड़ा सा आ जाता है, छायांकित हो जाता है, आंख लगता है आंखों के सामने क्या आ गया, अंधेरा छा गया, ऐसे थोड़ा सा नीचे आ जाता है। तो यही बोला जा रहा है कि जो भारत माता की भौवें हैं यानी आंख का, वो क्या होता है, चिंतित रूप से ऐसे दिखता है और नीचे आकर के क्या हो जाता है, ऐसा लगता है कि अंधेरे से घिर गया है, ठीक है। यहाँ अर्थ थोड़ा बहुत लिखे आप देख सकते हैं। और नमित नयन नयन नय वाष्प छांदित, यानी कि उनकी आंखें झुक जाती है और वाष्प से क्या हो जाता है, ढक जाता है, नयन उनका ढक जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए आनंद श्री छाया शशि उपमित। उपमित मतलब होता है उपमा देना। जैसे किसी का कंपेयर किया जाता है ना उपमा देके कि वाह तुम्हारे आंखें तो मतलब ऐसा कहा जाए तुम्हारे चेहरा तो बहुत एकदम चांद जैसा है, तो क्या कहेगा, चांद से और उसका चेहरा से कंपेयर किया गया उसको बोला जाता है उपमा देना। बाबू समझ रहे हैं इतना, ठीक है। अब देखिए आनंद श्री छाया शशि यानी कि चांद के समान, यहाँ समझिएगा भारत माता का जो मुख है चंद्रमा के समान ढका हुआ है, यानी कि चंद्रमा के समान दिख रहा है, ठीक है, जैसे ही कभी कभी चंद्रमा ढक जाता है। ज्ञान मूठ, यानी ज्ञान मूठ का मतलब होता है, मूढ़ का मतलब होता है मूर्ख, मूढ़ का मतलब क्या होता है, मूर्ख। अब देखिए मतलब उस भारत माता वो सोचा जा रहा है यहाँ पे कि वह भारत जो कि पूरे दुनिया को गीता का ज्ञान दिया, आज खुद उसका ज्ञान क्या हो गया, ज्ञान से मूर्ख बन चुका है। यानी जिसने दुनिया को गीता का ज्ञान दिया वो आज क्या हो गया, अज्ञान बन गया है, मूर्ख बन गया है। क्यों? अंग्रेजों की वजह से। अंग्रेज यहाँ आकर के अधिकार दे रहे हैं। लेकिन हाँ ये देखिए एक और बात बता दें, इतना सोचने के बाद कभी भी भारत माता संयम को नहीं गई। संयम मतलब कि वो हिम्मत बांध करके रखी और अपने बच्चों को अहिंसा का दूध पिलाती रही। देखिए कैसे सफल आज उनका तप संयम आज, लेकिन इतना सहने के बाद उनका सहन क्या हो गया, सफल हो गया। और पिता अहिंसा स्तन्य सुधोपम, यानी कि वो अहिंसा का स्तन्य के जरिए क्या करे, अमृत पिला रही है, ठीक है, यानी दूध को पिलाते रहे, क्योंकि भारत माता अपनी संतानों को अहिंसा रूपी अमृत को पिलाया है, ठीक है। यानी कि हिंसा नहीं करना है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, अहिंसा के बदौलत, ठीक है, यानी कि हम लोगों को भारत माता अहिंसा का दूध पिलाई है। यहाँ समझिए हरती जन मन भय भाव भव तम भ्रम, यानी कि हरती यानी सभी दुखों को, सभी जन के भ्रम को हर लेती है। भाव तम भ्रम जितना भी है सब दुखों को हम लोग को हर करके और हम लोग को अहिंसा के राह पर चलना सिखाई है, ठीक है। जगत जननी, वो जगत की जननी है, ठीक है। जीवन विकासनी, और जीवन का विकास कराती है। अब एक और बात बता दें, ये उम्मीद करते हैं कि आपको समझ आया होगा। तो बाबू एक चीज, इस लेसन से एक पैराग्राफ जो भी होता है इसका हर बार हर साल पूछता है। Bharat Mata is very important, याद रखिएगा। भारत माता से हर बार एक क्वेश्चन पूछता है 5 नंबर में या फिर 3 नंबर में, ये VVI है, कोई ना कोई। तो इसका अर्थ अच्छा से समझिएगा, एक बार में समझ नहीं है, 2 बार 3 बार देखिएगा, आप इसको रट जाइएगा, दिमाग में सेट कर लीजिएगा एनी how, क्योंकि इसमें से हमेशा क्वेश्चन रहता है, एक का अर्थ लिखने को रहता ही रहता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आया होगा। अगर लगा हो शानदार तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे हम लोग अगले लेसन में, तब तक के लिए जय हिंद।